हरिओम फ्रेंड्स, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए इस तरह की ब्यूटीफुल सुंदर सी पोंचू स्टाइल में ड्रेस बनाएँगे फ्रेंड्स। तो चलिए आज हम इस तरह की ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं और इसके साथ मैंने ये इस तरह की हैट भी बनाई है गोपाल जी के लिए, इसे भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए इस ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल Hari Omm knitting में फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम इस तरह की गोपाल जी की ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस ड्रेस को मैं सिर्फ एक ही लेस से डेकोरेट करूँगी। ये देखिए, ये लेस बहुत ही आसानी से आपको मिल जाती है। आठ से दस रुपये के मीटर ये आपको लेस आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए, और यहाँ पर मैंने बेबी पिंक कलर लिया हुआ है, ठीक है। और ये देखिए, इसकी मैं आपको लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ कि कितनी ली हुई है मैंने। तो ये देखिए, ये फाइव नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। इसे मैंने देखिए twenty one by forty two inch इस तरह से लंबा लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास थोड़ा सा कपड़ा कम हो तो आप इसे एटीन बाय थर्टी सिक्स भी ले सकते हैं। इसे मैंने थोड़ा सा इसलिए एक्स्ट्रा लिया है ताकि इसमें हमारी जो प्लेट्स हैं थोड़ी अच्छी गहरी हो, ठीक है फ्रेंड्स। पाँच नंबर के लिए मैंने यहाँ पर twenty five one by forty two inch का इस तरह से एक लंबी पट्टी ले ली है और यहाँ से मैंने इसको साढ़े पाँच इंच लिया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसे मैं लाइनिंग लगाकर बनाऊंगी। आप चाहें तो बिना लाइनिंग के भी बना सकते हैं, बट मुझे लाइनिंग के साथ ही ड्रेस बनाना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। इस तरह से हमने ये दो पीस ले लिए हैं, एक मैंने लाइनिंग का पीस लिया हुआ है और एक मैंने अपना फैब्रिक है, कॉटन का ही फैब्रिक है। तो चलिए इसको मैं अब सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए, यहाँ से इस तरह से तीन एजिस को कवर कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एजिस को कवर कर लिया है और अब हम इस पर लेस लगाएंगे। तो ये देखिए, लेस को मैं यहाँ पर इस तरह से रखूँगी और इस तरह से सिलाई लगाते हुए पूरी लेंथ में इस लेस को लगा लूँगी। और फ्रेंड्स, एक लेस का लेंथ मैं यहाँ पर लगाऊंगी इस तरह से गैप छोड़ते हुए, जैसे मैंने उस ड्रेस में किया है। तो इस तरह से मैं आपको लेस लगा कर दिखाती हूँ। अगर फ्रेंड्स आपको सीधा इस तरह से लेस लगाने में थोड़ी सी दिक्कत हो तो आप यहाँ पर लेस लगाकर इंची टेप रखकर निशान लगाकर भी उस लेस को लगा सकते हैं। तो मुझे ऐसे ही आदत है दोनों को लगाने की, तो मैं इसी तरह से इसको सीधा सीधा लगा लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, पूरी पट्टी में मैंने इस तरह से लेस को लगा लिया है और इस तरफ भी एक सिलाई लगा ली है ताकि अब हम प्लेट्स बनाएंगे तो उसमें कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पट्टी को जो है एक्स्ट्रा ली ज़्यादा लिया था, तो इसलिए इसमें हम प्लेट्स भी थोड़ी सी ज़्यादा ही उठाकर बनाएँगे ताकि हमारी जो प्लेट्स है गहरी भी बने और सुंदर भी बने। और यहाँ पर जो हमारी ये कमर है, ये साढ़े पाँच इंच से लेकर छः इंच तक तैयार होनी चाहिए। ये पाँच नंबर, पाँच से लेकर छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए। तो ठीक है, इस तरह से हमें प्लेट्स बनानी है कि जो हमारी कमर है साढ़े पाँच से छः इंच तक रेडी हो जाए। तो इस तरह से मैं इस प्लेट्स को बनाते हुए इस घेरे को कवर करती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने घेरा बनाकर रेडी कर लिया है। और अब हमने ये देखिए, आपको दिखाती हूँ मैं कितना मेरा ये जो घेरा है तैयार हुआ है। ये देखिए मेरा साढ़े पाँच से थोड़ा सा ज़्यादा है और पौने छः पौने छः के करीब मेरा ये घेरा रेडी हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से करने के बाद अब जो हमारी ये ऊपर वाले फालतू का कपड़ा है उसे हम इस तरह से कट कर देंगे। ये देखिए, ध्यान से कट करिएगा पीछे से भी। तो इसे हम अब इस तरह से कट कर लेते हैं। अब आप इसके ऊपर चाहे तो नेफा लगा सकते हैं या पट्टी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको पट्टी लगा कर बताऊंगी, नेफा नहीं डालूंगी। ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इस पर पट्टी लगा ली है। ये देखिए, इस तरह से आपको रखना है घेरा। ठीक है, यहाँ से ये देखिए उल्टी तरफ से आप इस तरह से रख लीजिए और यहाँ से ये मैंने पट्टी को हाफ करके इस तरह से हाफ कर कर बीच में रख लिया और हाफ पॉइंट इधर चला गया, हाफ इधर चला गया। ठीक है, इस तरह से फिर मैंने इस पर इस पट्टी को सिलाई लगा ली है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जो पट्टी की दूसरी साइड है उस तरफ भी फोल्ड कर रखा है। अगर आप फर्स्ट टाइम बनाते हैं तो आपको इस तरह से फोल्ड करने में दिक्कत हो तो आप सबसे पहले इस तरह से पट्टी को फोल्ड कर लें और फिर अब हम इसको देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से इसको भी कवर करते जाएंगे। पट्टी को पहले यहाँ से कवर करेंगे और पूरी इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से घेरा बनकर रेडी हो गया है। और आप चाहें तो यहाँ पर इतना सा इसको सील भी सकते हैं। ठीक है, चाहे तो ऊपर रख सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो चलिए अब हम चोली बना लेते हैं। तो चोली बनाने के लिए जो मैंने पीस को कट किया है वो देख लेते हैं हम कितना इंच कट किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने 11 इंच इस तरह से लंबा पीस कट किया है और यहाँ से मैंने तीन इंच किया है। ठीक है, तो इसको हम, ये सीधी साइड हमारी अंदर है, उल्टी साइड बाहर है और इसको अब हम यहाँ पर एक सिलाई लगाते हैं पैर की और इसे सीधा कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पट्टी को मैंने सीधा कर लिया है और इसकी चौड़ाई हमने कम ही रखनी है, ज़्यादा नहीं रखनी। तो ये देखिए, सिर्फ मैंने वन इंच इसकी जो चौड़ाई है तैयार कर ली है। और अब हम इसके एक साइड को इस तरह से इस लेस को लगा लेते हैं। तो चलिए मैं इस लेस को लगाकर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पट्टी पर हमने लेस लगा ली और अब हमने इसको क्या करना है, इस तरह से फोल्ड कर लेना है।
और इस तरह से कट कर देंगे। ठीक, ये देखिए इस तरह से हो गया हमारा ये। अब हमने क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर इसको इस तरह से लगा देना है। लेस वाली हमने एक साइड कर ली और अब हमने यहाँ पर सवा इंच से लेकर यहाँ तक हम इसको तिरछा सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसका सवा एक इंच का इतना निशान लगाया है और यहाँ से अब हम इसको तिरछी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए ये जो मैंने निशान लगाया है इस पर इस तरह से मैं आपको तिरछी सिलाई लगा कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तिरछी सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए ये हमारी चोली कुछ इस तरह से बन जाएगी। और अब आप चाहें तो ऊपर भी लेस लगा सकते हैं, जैसा कि मैंने अपनी ड्रेस में लगाई हुई है। ये देखिए इस तरह से हम इस पर लेस लगा लेते हैं। इससे आपको क्या होगा कि ज्वेलरी पहनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको हाफ हाफ तक लगा लेंगे, क्योंकि लास्ट वाला तो हमारा चोली के अंदर चला जाएगा। तो चलिए मैं इसे लगा लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो आपने ये लेस लगाई है तो इसको आप रिवर्स कर कर एक बार जो है सिलाई ज़रूर लगाएं, इससे लेस हमारी पक्की रह जाती है। ठीक है, तो चलिए अब आगे हम बताते हैं आपको। ये देखिए ये हमारी अब इस तरह से बन गई। ठीक है, और अब हम क्या करेंगे, अपना ये घेरा लेंगे इस तरह से और इसको अब हम यहाँ से इसका सेंटर ले लेंगे। ये देखिए ये हमारी ड्रेस का सेंटर आ गया और इसको अब हम इस तरह से रख लेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मैंने ये फ्लावर एक कट किया हुआ है, इस फ्लावर को इस तरह से हम सेंटर में रखेंगे और इसको सुई धागे से सील लेंगे। तो चलिए इसे मैं सील लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसे नीडल और थ्रेड की हेल्प से इसको पक्का कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको यहाँ से निकाल लिया है एक दफ़ा, एक बार और पीछे जाएंगे और एक बार आगे ले आएंगे इस तरह से। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर ये हमारा फ्लावर भी पक्का हो जाएगा। ये देखिए इसमें से निकाल लीजिए और इस तरह से इसको पक्का कर कर पीछे से इसको हम नोट लगा देंगे। ये देखिए, देखिए यहाँ पर अब हम इसको नोट लगा लेते हैं और इस तरह से ये हमारी ड्रेस बनकर कंप्लीट हो गई है। तो चलिए इसकी मैं आपको हैट भी बता देती हूँ कि वो हमने किस तरह से बनानी है और इसे मैं आपको गोपाल जी को पहना कर भी दिखाऊंगी कि देखिए किस तरह से। ये देखिए ये हमारी ड्रेस रेडी होगी। तो चलिए हैट बनाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हैट बनाने के लिए हमने यहाँ पर नाइन इंच बाय, ये देखिए इस तरह से तीन इंच की एक पीस ले लेना है। इसको मैं यहाँ से इस तरह से फोल्ड करूँगी। ये देखिए फोल्ड कर कर इसके ऊपर लेस लगा लूँगी। तो चलिए मैं इतना कर देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पट्टी पर लेस को लगा लिया है और अब हम इसको इस तरह से उल्टा करेंगे। और यहाँ पर मैंने ये जो इलास्टिक है पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए पाँच इंच कट किया है, ठीक है। इस तरह से कट करके अब हम यहाँ पर रखेंगे इसको और यहाँ से खींच कर इस इलास्टिक को इसके साथ लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए मैं इसे लगा लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इलास्टिक लगाने के बाद अब हमने क्या करना है, ये देखिए ये वाली साइड और ये वाली साइड, अब हमने इसको सिलाई लगा लेनी है। तो ये सिलाई हम कहाँ से लगाएंगे, ये देखिए ऊपर से नीचे की ओर लगाएंगे और फिर नीचे से ऊपर की ओर ले जाएंगे ताकि यहाँ पर हमारी ये सिलाई लॉक हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ से जो हमारा ये एक्स्ट्रा है इसको हमने कट कर देना है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमने कट कर दिया। अब जो ये हमारा ऊपर वाला पार्ट है इसको हम ये देखिए इस तरह से सुई धागे की हेल्प से ये देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और ये देखिए कपड़े के आगे पीछे करते हुए इस सुई को हम इस तरह से इसमें कच्चा टांका लगा लेंगे और पूरा यहाँ से लेकर घुमाते हुए यहाँ तक ले आएंगे लास्ट तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लास्ट तक मैंने इसको इकट्ठा कर लिया है और इस तरह से प्लेट्स भर ली हैं। और अब इसको मैं इस तरह से लपेट दूंगी एक दो बार और इस तरह से अब हम इसमें नोट लगा लेंगे। ये देखिए पक्के से इसको नोट लगा लेते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी गोपाल जी की कैप बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो चलिए इसे मैं अब एक बार गोपाल जी को पहना कर दिखा देती हूँ आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लड्डू गोपाल जी को मैं आपको ड्रेस पहना के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, पहले सबसे हम पहले इस तरह से चोली को रखेंगे और पीछे से इस तरह से क्रॉस कर लेंगे और फिर यहाँ से इस तरह से निकालेंगे और फिर इधर से इस तरह से निकालेंगे और इस पर हम अब नोट लगा देंगे। ये देखिए, और आप चाहें तो इसको यहाँ से सील भी सकती हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, गोपाल जी की ड्रेस कितनी प्यारी लग रही है। एक तो हमारा ये पोंचू स्टाइल हो गया और दूसरा देखिए इसके साथ आपको कोई ज्वेलरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए यहाँ मैं आपको हैट भी पहना कर दिखा देती हूँ गोपाल जी को। और ये फाइव नंबर के गोपाल जी हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, ये फाइव नंबर का ही मेज़रमेंट मैंने आपको बताया है। आई होप कि आपको अब ये ड्रेस ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you for watching. Radhe Krishna.